Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं दो फ्लेवर में ये बहुत ही टेस्टी mango popsicles. सिर्फ 50 पैसे की टॉफ़ी में आज हम बनाएंगे kaccha mango popsicles और पके हुए आम के फ्लेवर वाली ये बहुत ही टेस्टी icecream, जो आप देख सकते हैं कितनी यमी लग रही है। और इसे घर में बनाना दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आसान है। गर्मी का मौसम है और बच्चे तो डिमांड करते ही icecream की, तो आप उन्हें इस तरह से घर पर बना कर दीजिए, बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। बच्चे तो क्या, बड़े भी इन्हें भाग भाग कर खाएंगे। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी icecream तैयार होती है दोस्तों, बहुत ही आसानी से आज हम इसे बनाने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। दोस्तों, popsicles बनाने के लिए यहाँ पर हमने लिया है kaccha mango bite. ये आपको इजीली मिल जाता है और ये पचास पैसे में एक Toffee मिलती है। तो मैंने तो पूरा पैकेट ही ले लिया था, तो इसमें से हम पूरा पैकेट यूज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर हम बीस पच्चीस Toffee लेंगे। और यहाँ पर पके हुए आम के फ्लेवर वाली ली है मैंने ये वाली Toffee, तो इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो इसमें से हम बीस कैंडीज़ ही लेंगे, तो दोनों में से हम बीस बीस कैंडीज़ ही popsicles बनाने के लिए ले रहे हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने दोनों पैकेट ले लिए थे, तो आपको इजीली मिल जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा महंगे भी नहीं हैं, पचास पैसे में एक Toffee आती है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इन्हें बनाना। तो चलिए सबसे पहले हम बनाएंगे kaccha mango popsicles. तो उसके लिए यहाँ पर मैंने बीस कैंडीज़ ली हैं कच्चा मैंगो की। तो इन्हें हम इस तरह से रैपर से अलग करेंगे और कैंडीज़ को डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में, क्योंकि हम इन्हें ग्राइंडिंग जार में पीसने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं सारी कैंडीज़ को इस तरह से ग्राइंडिंग जार में डाल दूँगी। तो देखिए इस तरह से हम सारी कैंडीज़ का जो हमने कवर था वो अलग कर दिया है और इन्हें डाल दिया है ग्राइंडिंग जार में। और अब हम डाल देंगे इसमें one third cup plus two tablespoon चीनी, रेगुलर चीनी हमने यहाँ पर डाल दी है। और अब हम इन्हें अच्छे से पीस लेंगे। हमें इसका एकदम पाउडर तैयार करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे पीस लिया है और आप देख सकते हैं कि बहुत ही आसानी से पीस जाती है दोस्तों। तो इसका इस तरह से पाउडर तैयार हो गया है। तो चलिए जल्दी से इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बाउल में। तो देखिए सारे पाउडर को हम इस तरह से बाउल में डाल लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे डेढ़ कप पानी। तो यहाँ पर मैंने इसके अंदर डेढ़ कप पानी डाल दिया है। पानी बहुत ज़्यादा ना डालें, नहीं तो फिर popsicles में वो टेस्ट नहीं आएगा। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से इसके अंदर पानी के अंदर घुल जाए। तो अब इसको टैंगी फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून लेमन जूस। यहाँ पर मैंने फ्रेश लेमन जूस ऐड किया है। अब यहाँ पर हाफ टी स्पून हम डाल देंगे चाट मसाला। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी popsicles बनने वाले हैं दोस्तों। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इसे चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक पिंच ग्रीन फूड कलर। दोस्तों ये पाउडर फूड कलर है, इसको डालना टोटली ऑप्शनल है। अगर आपके पास है तो आप डालिए, अगर नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इससे popsicles का जो कलर है बहुत ही अच्छा आएगा। अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लिया है। तो kaccha mango पॉप्सिकल के लिए सिरप जो है वो तैयार है। तो चलिए अब पके हुए फ्लेवर की Mango popsicles बनाने के लिए यहाँ पर हमने ट्वेंटी कैंडीज़ ली हैं। अब टॉफ़ी को रैपर से अलग करके हम डाल देंगे इन्हें ग्राइंडिंग जार में, क्योंकि हम इन्हें पीसने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने बीस कैंडीज़ ही ली हैं। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा कैंडीज़ भी ले सकते हैं। तो देखिए सारी कैंडीज़ के मैंने रैपर अलग कर दिए हैं और इनको हम ग्राइंडिंग जार में डालकर और इसमें हम डाल देंगे one third cup plus two tablespoon चीनी। दोस्तों चुस्की icecream में मीठा थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा लगता है, तो यहाँ पर हमने one third cup plus two tablespoon चीनी इसमें डाल दी है और अच्छे से इसे पीस लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने इसका पाउडर तैयार कर लिया है, एकदम फाइन पाउडर इसका तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैं इसे एक कंटेनर में इस तरह से डाल रही हूँ और इसमें हम डाल देंगे डेढ़ कप पानी। तो यहाँ पर हमने डेढ़ कप पानी इसके अंदर डाल दिया है, नॉर्मल पानी हमने इसके अंदर डाला है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से इसके अंदर घुल जाए पानी के अंदर। तो देखिए पानी में घुलने तक हम इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसको भी थोड़ा सा अच्छा कलर देने के लिए मैं इसमें एक पिंच येलो फूड कलर डाल रही हूँ। दोस्तों फूड कलर डालने से टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं आता है, बस ये देखने में थोड़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखेंगी, इसीलिए मैंने इसमें पाउडर फूड कलर ऐड किया है। तो इस तरह का बॉटल मैंने लिया था और ये सात आठ रुपये में आपको बहुत ईजिली मिल जाता है। तो यहाँ पर हमने दोनों सिरप जो हैं वो तैयार कर लिए हैं, कच्चा मैंगो पॉप्सिकल और पके हुए फ्लेवर वाला। तो चलिए अब हम इन्हें मोल्ड में फिल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस तरह के पॉप्सिकल मोल्ड लिए हैं। दोस्तों ये बहुत ही आसानी से मार्केट से मिल जाते हैं, लेकिन अगर आपको ना मिले तो आप इन्हें ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। तो चलिए जो कच्चा मैंगो टॉफ़ी से हमने सिरप तैयार किया है उसे हम मोल्ड में इस तरह से भर लेंगे। तो यहाँ पर मैं तीन मोल्ड के अंदर ये सिरप डाल रही हूँ, बाकी तीन मोल्ड के अंदर हम दूसरा सिरप डालेंगे। तो यहाँ पर हमें इन्हें ऊपर तक नहीं भरना है, थोड़ी सी जगह मैंने मोल्ड के अंदर खाली ही रखी है। तो यहाँ पर मैंने एल्यूमिनियम फॉइल को इस तरह से कट करके रखा था, उसको हम इस तरह से मोल्ड के ऊपर लगा देंगे और अच्छे से इस तरह से कवर कर देंगे, क्योंकि हम इसके अंदर लगाएंगे स्टिक। तो यहाँ पर हमें इस तरह से इसे कवर करना है। तो देखिए जो हमारे पास पके हुए मैंगो के फ्लेवर वाला हमने सिरप तैयार किया था उसे हम इस तरह से मोल्ड के अंदर भरकर इस तरह से इसे कवर कर देंगे एल्यूमिनियम फॉइल से। तो देखिए सारे मैं फिल कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमने फिल कर लिए हैं। हम नाइफ़ से इस तरह से एक छोटा-छोटा जो है कट इसमें लगा देंगे और इसमें डाल देंगे हम ये स्टिक इसके अंदर, Kulfi के जो स्टिक्स आते हैं वो हमने इसके अंदर लगा दिए हैं। दोस्तों अगर आपके पास पॉप्सिकल मोल्ड नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, तो आप इन्हें डिस्पोजेबल जो कप्स आते हैं उसके अंदर भी icecream को सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे स्टिक इसके अंदर डाल दिए हैं। अब हम इन्हें फ्रीज़र में रखेंगे ओवरनाइट के लिए सेट होने के लिए। तो चलिए मैं इन्हें फ्रीज़र में रख देती हूँ। और यहाँ पर मेरे पास एक Kulfi मोल्ड और है, तो इस तरह का है।
दोस्तों, अब जो icecream हम बनाएंगे वो बनाएंगे दो फ्लेवर में। तो यहाँ पर जो पके हुए मैंगो फ्लेवर की हमारे पास ये सिरप है उसे हम इस तरह से मोल्ड में डाल देंगे। हमें इसे आधा ही डालना है, ऊपर तक नहीं भरना है। आधा हम इसे खाली ही रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको आधा आधा इस तरह से भर लिया है, इससे ज़्यादा हम इसमें नहीं डालेंगे। और अब हम इसे एल्यूमिनियम फॉइल से इस तरह से कवर कर लेंगे और कवर करने के बाद हम इसमें लगा देंगे वुडन स्टिक, जो Kulfi के स्टिक आते हैं। तो देखिए ऊपर से इस तरह से थोड़ा सा इसे प्रेस करेंगे ना तो आपको इसकी शेप प्रॉपर दिखाई देगी। तो नाइफ़ से इस तरह से कट लगा लेंगे छोटे-छोटे और इसमें डाल देंगे हमारे जो Kulfi स्टिक आते हैं उसको हम इस तरह से इसके अंदर डालकर इसे दो घंटे के लिए हम फ्रीज़र में सेट होने के लिए रखेंगे। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आगे क्या करना है। तो देखिए दो घंटे के लिए मैंने इसे फ्रीज़र में सेट होने के लिए रखा था और यहाँ पर जो हमारे popsicles हैं वो थोड़ा सा सेट हो गए हैं। तो देखिए आप ये बिल्कुल भी हिल नहीं रहे हैं, बस ये ऐसे होने चाहिए। इसके बाद हम हमारे पास जो कच्चा मैंगो सिरप जो बच गया है वो इसके ऊपर डालेंगे। तो देखिए हमारा दो फ्लेवर के ये popsicles तैयार होंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये लगने वाले हैं। तो देखिए हम इन्हें इस तरह से फिल कर लेंगे। जो जगह हमने इसके लिए छोड़ी थी, खाली रखी थी थोड़ी सी मोल्ड में, तो उसमें हमने डालकर फिल कर लिया है। तो अब हम ये फिर से एल्यूमिनियम फॉइल इस तरह से लगा देंगे और अच्छे से इसको कर देंगे कवर। और अब हम इसे ओवरनाइट के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रखेंगे। तो इसे हम फ्रीज़र में रख देते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो दोस्तों मैंने इसे ओवरनाइट के लिए फ्रीज़र में रखा था और ये बहुत ही अच्छे से सेट हो गई हैं। तो देखिए हाथों से हल्का सा रब करेंगे ना तो बहुत ही आसानी से जो हमारे popsicles हैं वो बाहर आ जाएंगे। icecream जो है बहुत ईजीली निकल आती है। आप चाहें तो पानी में हल्का सा डिप करके भी निकाल सकते हैं, तब भी popsicles बहुत ही इजीली इस तरह से मोल्ड से बाहर आ जाते हैं। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा यमी लग रहे हैं। जो हमने इसके अंदर थोड़ा सा कलर डाल दिया था उससे ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिख रहे हैं दोस्तों। तो देखिए बहुत ही अच्छे हमारे popsicles तैयार हुए हैं। मैंने हल्का सा इस तरह से हाथों से रब किया है और बहुत ही आसानी से popsicles जो है मोल्ड से बाहर आ रहे हैं। तो बहुत ही यमी है, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। दोस्तों अगर आपने इसे एक बार घर में बना लिया तो बच्चे तो रोज़ डिमांड करने वाले हैं आपसे इस बहुत ही टेस्टी icecream की। तो चलिए जो हमने दूसरे मोल्ड के अंदर icecream सेट होने के लिए रखी थी उसे भी चेक कर लेते हैं, उसे देख लेते हैं। तो ये भी बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो थोड़ा सा पानी के अंदर हम इस तरह से इसे डिप करेंगे और तुरंत ही निकाल लेंगे। तो मैं आपको पहले दिखा देती हूँ कि कितनी आसानी से ये बाहर निकल आती है। और देखिए कि ये दो फ्लेवर में हमारी popsicles जो हैं वो तैयार हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। जिनको दो फ्लेवर में एक ही साथ चाहिए तो आप इस तरह से रेडी कर सकते हैं।
तो बहुत ही ज़्यादा यमी लग रही है। दोस्तों आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। दोस्तों आज जो हमने ये icecream तैयार की है, इसकी ख़ास बात ये भी है कि आपको इसमें कोई भी अलग से फ्लेवर ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कच्चा मैंगो बाइट और जो पके हुए आम के फ्लेवर की टॉफ़ी हमने ली है, उसके अंदर फ्लेवर ऑलरेडी है, तो आपको अलग से कुछ भी नहीं डालना है। और जहाँ तक मीठे का सवाल है तो आप मीठा आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी popsicles आप घर में बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं और बहुत ही कम खर्चे में। उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई और आसान रेसिपी के साथ। Thanks for watching.